नमस्कार, इस वीडियो में हम जानेंगे Mustard Aphid के बारे में। Mustard Aphid सरसों में लगने वाली महत्वपूर्ण pest में से एक है। एक सीरियस pest के रूप में Mustard Aphid को जाना जाता है। Mustard Aphid को लाही, माहू या चेपा के नाम से भी जाना जाता है। तो आइए जानते हैं Mustard Aphid के बारे में। Mustard Aphid का साइंटिफिक नेम क्या है, इसका ऑर्डर क्या है, इसका फैमिली क्या है, इसका होस्ट रेंज क्या है, इसका डिस्ट्रीब्यूशन क्या है और इसका लाइफ साइकिल क्या है और हम ये किस तरह से डैमेज करती है और इसका हम मैनेजमेंट किस तरह से करेंगे उसके बारे में आइए जानते हैं। Mustard Aphid, Mustard Aphid का साइंटिफिक नेम Lipaphis erysimi है और इसका ऑर्डर Hemiptera है और इसका Family Aphididae है। तो आइए जानते हैं Mustard Aphid का डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ कहाँ है और Mustard Aphid का होस्ट रेंज क्या है। तो Mustard Aphid, तो Mustard Aphid का डिस्ट्रीब्यूशन पूरा वर्ल्ड वाइड है और ये एक सीरियस pest है और इसका host range cruciferous oil seeds जैसे तोरिया, सरसों, तारामीरा और ब्रासिका वेजिटेबल्स जैसे केबेज, कॉलीफ्लावर, ब्रोकली, नोलखोल, ये सब में इसका भी आक्रमण होता है। तो आप जानते हैं इसका बायोनॉमिक्स क्या है, इसका लाइफ साइकिल क्या है। तो जो Mustard Aphid वो लाउस लाइक दिखता है और प्ले पेल ग्रीनिश इंसेक्ट होता है जो दिसंबर से मार्च तक एबंडेंट होता है। क्योंकि हम लोग जानते हैं कि Mustard क्रॉप रबी क्रॉप है तो रबी के समय में ही लगाई जाती है और रबी का काल नवंबर से लेके मार्च तक होता है। तो आप देख सकते हैं कि इसका आक्रमण भी दिसंबर से मार्च तक होता है। अब ड्यूरिंग समर ये क्या करता है कि माइग्रेट कर जाता है हिल में और जो pest ब्रीड करता है पार्थेजेनेटिक, पार्थेजेनेटिकली और एक फीमेल 26 से लेकर 133 निम्फ को जन्म देती है। जो निम्फ होते हैं वो बहुत फास्ट ग्रो करते हैं और वो 7 से 10 दिन में फुल फेड हो जाते हैं और मतलब ग्रो कर जाते हैं पूरी तरह 7 से 10 दिन में। इस तरह से 45 जनरेशन एक साल में कंप्लीट होता है। क्लाउडी और कोल्ड वेदर मतलब 20 डिग्री सेल्सियस से कम वेदर बहुत ही फेवरेबल होता है एफिड के लाही के मल्टीप्लिकेशन के लिए। और जब हम लोग देख सकते हैं ऑटोमन और स्प्रिंग सीजन में एफिड का विंग्ड फॉर्म प्रोड्यूस होता है और वो फैलते कैसे है, वो फील्ड टू फील्ड फैलते हैं और लोकेलिटी टू लोकेलिटी, मतलब एक फील्ड से दूसरे फील्ड जाते हैं और एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र, इस तरह से वो फैलते हैं। आप देख सकते हैं किस तरह से एक से एडल्ट ने एग ले किया, एक से फिर एक से दो दिन के बाद वो निम्फ में, फिर निम्फ से तीन से पाँच दिन के बाद निम्फ से वो एडल्ट में, मतलब पाँच से दस दिन मतलब एडल्ट का पीरियड हो जाता है। तो इस तरह से हम लोग देख सकते हैं बहुत ही जल्दी ग्रो कर जाता है Mustard Aphid. इस तरह से ये बहुत ही मतलब एक साल में बहुत ही ज़्यादा जनरेशन मतलब इसका क्रिएट हो जाता है। हम बोल सकते हैं ये मल्टी वोल्टाइन है। तो अब हम जानेंगे इसका नेचर ऑफ डैमेज क्या है। तो Mustard Aphid का नेचर ऑफ डैमेज जानते हैं, जो कि निम्फ और एडल्ट वो सेल सेप को सक करता है। कहाँ से सेल सेल सेप को सक करता है? लीव्स, स्टेम्स, इन्फ्लोरेसेंस और डेवलपिंग पोर्ट से, मतलब जितना भी पार्ट है लगभग सारे पार्ट से ये सेल सेप को सक करता है। तो आप पिक्चर में देख सकते हैं कि किस तरह से एफिड का आक्रमण हुआ है सरसों में। आप देख सकते हैं पूरी तरह से इन्फ्लोरेसेंस पे और डेवलपिंग पोर्ट पे एफिड का आक्रमण हुआ है। अब इसका जो जीवन काल होता है वो बहुत ही मतलब प्लांट का जो वाइटलिटी इससे क्या होता है कि वो रिड्यूस हो जाता है। और इससे क्या होता है कि जो भी लीव्स क्या होता है वो कर्ली अपीयरेंस एक्वायर करते हैं और फ्लावर्स क्या हो जाता है कि पोड फॉर्मेशन करने में फेल हो जाता है। और जो डेवलपिंग पोड्स होते हैं और इसमें जो पोड्स होते हैं सरसों के पोड्स को सिलिक्वा कहते हैं, और जो सिलिक्वा जो डेवलप हो रहे होते हैं वो हेल्दी सीड प्रोड्यूस नहीं करते हैं। इस तरह से क्या होता है कि यील्ड रिड्यूस हो जाता है। कितना? एक, एक चौथाई से एक, एक, एक पांचवा स्थान मतलब यील्ड लॉस हो जाता है, मतलब वन बाई फोर्थ और one by fifth yield reduce हो जाता है उस तरह से। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि, कि जो भी एफिड है वो बहुत ही आ, ये सरसों के केस में बहुत ही आक्रामक है और बहुत ही ज़्यादा यील्ड लॉस क्रिएट करती है। आप यहाँ देख सकते हैं किस तरह से डेवलपिंग पोड है वो किस तरह से कर्लिंग हो, हो चुका है। ये मतलब अच्छे मतलब इस अच्छे प्रकार से सीड प्रोड्यूस नहीं कर पाएंगे। आप देख सकते हैं किस तरह पोड डिफॉर्म्ड पोड फॉर्मेशन हो गया है। यहाँ तक कि आप यहाँ देख सकते हैं कि एफिड के इतना ये आक्रमण हुआ है पिक्चर में कि पूरी तरह से आप जो पोड है या सिलिक्वा है वो डिफॉर्म होने को लगा है। अब हम देखेंगे कि इसका मैनेजमेंट किस तरह से करेंगे, क्योंकि बहुत ही ये वन बाई एक चौथाई या वन फिफ्थ मतलब ये ये रिड्यूस कर देता है यील्ड को। तो अब हम देखेंगे कि इसका मैनेजमेंट किस तरह से करेंगे। तो हम लोग मैनेजमेंट कल्चरल कंट्रोल से किस तरह से करेंगे, तो जो कल्चरल कंट्रोल में हम लोग रेजिस्टेंट वेराइटीज़ का यूज़ करेंगे, जेम वन और नाइन फाइव जीरो वन का, आर के nine nine five zero one का, ये टॉलरेंट वेराइटीज़ है। और हम लोग अर्ली सोइंग से भी मतलब हम लोग डैमेज को रोक सकते हैं। हम लोग जो बीस अक्टूबर से पहले बीस अक्टूबर से पहले हम लोग इसका सोइंग कर सकते हैं। और जिससे अर्ली सोइंग से क्या हो सकता है कि इसका डैमेज हम लोग रोक सकते हैं, क्योंकि अर्ली सोइंग होगा तो अर्ली सोइंग होने से कारण क्या होगा कि फ्लावरिंग भी अर्ली होगा और फ्लावरिंग स्टेज में इसका आक्रमण होता है, तो फ्लावरिंग के टाइम हम लोग इसका आक्रमण कम देखा जाएगा जल्दी फ्लावरिंग होने के कारण। तो इस तरह से हम लोग डैमेज को रोक सकते हैं। अब क्या कर सकते हैं कि हम लोग recommended dose of fertilizer apply करेंगे, मतलब जो भी रिकमेंडेड डोज है उसके अकॉर्डिंग हम लोग फर्टिलाइजर सरसों में अप्लाई करेंगे। अब मैकेनिकल कंट्रोल क्या करेंगे, मैकेनिकल कंट्रोल के तहत हम लोग जो भी अफेक्टेड प्लांट पार्ट होगा उसको रिमूव करके इनिशियल स्टेज में रिमूव करके डिस्ट्रॉय कर देंगे। अब बायोलॉजिकल कंट्रोल में जैसे लेडी बर्ड बीटल का उपयोग कर सकते हैं, वो बहुत ही इफिशियंट प्रेडेटर होती है Mustard Aphid का। जैसे हम लोग कोक्सिनेला सेप्टम सेप्टम पंक्टाटा का यूज़ कर सकते हैं या फिर चेलोमोनास विक्सिना का यूज़ कर सकते हैं, जो कि लगभग एडल्ट बीटल 10 से 15 एडल्ट प्रतिदिन औसतन प्रीडेट करती है, फीड करती है। कुछ कुछ सिरिफिड फ्लाई का भी हम लोग several species of syrphid fly का भी उपयोग कर सकते हैं, जैसे जेंथोग्रामा स्पीसीज हुआ, ये सब का भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये एफिड का प्रेडेटर है। इसी तरह हम लोग लेस विंग का भी उपयोग करते हैं जो कि Mustard Aphid कॉलोनी को फीड करती है। अब हम लोग केमिकल कंट्रोल में देखें तो हम लोग इमिडाक्लोप्रिड का उपयोग कर सकते हैं, सत्रह पॉइंट आठ का zero point five two five M L per litre of water का, या फिर थायामेथोक्सेम का भी उपयोग कर सकते हैं हम लोग, ट्वेंटी फाइव डब्ल्यू जी का zero point two gram per litre of water में हम लोग यूज़ कर सकते हैं। फिर या तो डायमेथोएट का थर्टी सी का यूज़ कर सकते हैं at the rate one M L per litre of water. इस तरह से हम लोगों ने जाना लाही के बारे में, मतलब Mustard Aphid के बारे में, उसका बायोनॉमिक्स क्या है, उसका होस्ट रेंज क्या है और इसका हम लोग किस तरह से मैनेजमेंट करेंगे। तो अब नेक्स्ट वीडियो में हम जानेंगे, नए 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 pest को लेकर हम लोग आएंगे। धन्यवाद।